Hi guys, exit strategy part two में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको वेरी इंटरेस्टिंग strategies बनाने वाला हूं, जहां पे आप अलग अलग प्रकार से मार्केट से एग्जिट कर सकते हैं। तो इसमें से जो पहला है वो है टाइम बेस्ड स्टॉप लॉस। मैंने पहले वीडियो में दो बताए थे ना। What is time based? कुछ ट्रेडर ऐसे होते हैं जो एक पर्टिकुलर समय तक मार्केट में आते हैं एंड पर्टिकुलर पीरियड होने के बाद उसको सेल कर देते हैं। ऐसा नॉर्मली कब होता है कि उस स्टॉक में कुछ मूवमेंट ही नहीं है। जैसे मैं एक इन्वेस्टर हूँ, पंद्रह से बीस दिन हो गए, ना वो ऊपर जा रहा है ना नीचे आ रहा है, मतलब वो स्टैग्नेंट हो चुका है। मतलब other peoples are also not interested, कोई बाय भी नहीं कर रहा है, कोई भी सेल भी नहीं कर रहा है। तो ऐसे स्टॉक ऊपर जाने में बहुत समय लेते हैं एंड नॉर्मली उसी स्टॉक में होता है जो बहुत फास्ट बढ़ के नीचे आते हैं, है ना। जहाँ पे स्पेकुलेशन होता है ना, वहां पे लोग फंस जाते हैं। वो हाई रेट पे खरीदते हैं क्योंकि वो दस दिन में बहुत ज्यादा बढ़ता है एंड बाद में एकदम से नीचे आ जाता है एंड फिर वो उसके ऊपर कोई भी सेल परचेस का ट्रांजैक्शन नहीं होता है। तो उसको बोलते हैं time based stop loss. Okay, so यहाँ पे आप प्रॉफिट नहीं देखोगे, बीस दिन के बाद आप उसको सेल कर दोगे, फिर फायदा भी हो सकता है या लॉस भी हो सकता है, क्योंकि ना यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस स्टॉप प्रॉफिट कुछ भी वर्क नहीं हो रहा है, ना वो ऊपर जा रहा है ना वो नीचे जा रहा है। ठीक है, ये एक स्ट्रेटेजी है। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले अगर आप फ्री में डीमैट अकाउंट खोलना चाहते हैं तो नीचे मैंने एंजल ब्रोकिंग का लिंक दिया है, उसको क्लिक करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं and you can enjoy so many benefits. तो गाइस जल्दी कीजिए, नीचे लिंक दिया उसको क्लिक कीजिए। प्लस अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड बेल आइकन को भी प्रेस करना है and I know you are going to do it. Now next है इवेंट बेस्ड स्टॉप लॉस। ये आपने काफी बार देखा रहेगा। इवेंट को हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, जैसे बजट आ गया, इलेक्शन आ गए, इंटरनेशनल इवेंट्स हो गए, सर्जिकल स्ट्राइक, वॉर, इस तरह के जब सिचुएशन आते हैं तो धड़ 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 शेयर के प्राइस गिरते हैं। एंड माइनर इवेंट्स मतलब क्वार्टर रिजल्ट आ गया, मॉनेटरी पॉलिसी चेंज हो गया, करेक्ट ना, फीड मीटिंग हो गया, गवर्नमेंट अनाउंसमेंट कुछ हो गया, गवर्नमेंट के पॉलिसी चेंज हो गए। सो, ये अलग पैरामीटर्स है जिसका डेफिनेटली कंपनी के शेयर प्राइस पे इंपैक्ट होता है। तो उस केस में भी क्या होता है, स्टॉक के प्राइसेस गिर जाते हैं। जैसे कोई अल्कोहल कंपनी है जहाँ पे गवर्नमेंट ने टैक्सेस बढ़ा दिए उनके ऊपर, तो गवर्नमेंट जैसे टैक्सेस बढ़ाती है उनका प्रॉफिटेबिलिटी अफेक्ट हो जाता है, तो ऐसे स्टॉक गिरना स्टार्ट हो जाते हैं। या गवर्नमेंट ने कहा कि हम वाइन बंदिश कर रहे हैं, अगले एक साल में हमारा प्लान है कि वाइन बंद करना है, तो डेफिनेटली फिर ऐसे स्टॉक पर है कि मतलब नहीं है। तो ये है इवेंट बेस्ड गवर्नमेंट पॉलिसी वाले। तो ये एक तरीका है इवेंट बेस्ड स्टॉप लॉस। और एक तरीका है मॉनेटरी एग्जिट। जैसे मैंने कहा, मेरा जो था वो मॉनेटरी एग्जिट है कि मेरा टारगेट है कि अगर जहाँ पे पच्चीस परसेंट प्रॉफिट होता है मैं उतने शेयर्स बुक बेच के दूसरे स्टॉक में इन्वेस्ट करता हूँ एंड इससे मेरे को बहुत फायदा हुआ है, मतलब मेरे एवरेज रिटर्न बहुत अच्छे से बिल्ड हुआ है, है ना।
तो प्रॉपरली मैंने उसको प्लानिंग किया कि पच्चीस टका उसको बेच देना है, उसको बोलते हैं मॉनेटरी एग्जिट। या फिर कुछ लोग बोलते हैं कि मेरे को पंद्रह हजार मिलेगा तो एग्जिट होऊंगा, मतलब मैंने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया है, जब भी एक लाख का पंद्रह हजार मिलेगा मेरे को, not in terms of percentage, मेरा परसेंटेज के बेसिस पे ट्वेंटी फाइव परसेंट, आप अमाउंट के बेसिस पे फिक्स कर सकते हो कि मेरे को पंद्रह हजार मिला एग्जिट। आपको ब्रोकर को बता के रहना है भाई इसमें जब पंद्रह हजार फायदा होगा ना एग्जिट कर दो, तो इसको बोलते हैं मॉनेटरी एग्जिट, ठीक है। Then psychological stop loss, ये थोड़ा बुरा टाइप का होता है। काफी लोगों को मैंने देखा है फाइनेंशियल प्रॉब्लम आते हैं, बिजनेस में चैलेंजेस आते हैं, बेटा बेटी की शादी करनी, एजुकेशन के लिए बाहर भेजना है, हेल्थ इश्यूज आते हैं फैमिली में, या कोई कोई पार्टनरशिप में पार्टनर ने फ्रॉड कर दिया, फाइनेंशियल बर्डन सडनली आ गया, फैमिली किसी की डेथ हो गई, तो इस तरह के जो लॉसेस होते हैं वो होते हैं साइकोलॉजिकल स्टॉप लॉस। तो ऐसे अलग अलग छह सात तरीके मैंने बताया कि जिसमें आप एग्जिट ले सकते हैं। सो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा एंड आपको डिसाइड करना है कि आप किस तरह के स्ट्रेटेजी में फिट होते हो। But one thing is sure, you need to have some strategy for exit, है ना। आपको खरीदना बेचना यही मार्केट का ट्रेंड है, क्योंकि नाम ही क्या है, स्टॉक एक्सचेंज। तो जब तक आप एक्सचेंज नहीं करते रहोगे तब तक प्रॉफिट बिल्ड नहीं होगा। होल्ड भी कर सकते हैं बट बहुत लंबा पीरियड चाहिए और स्टॉक भी उतने अच्छे क्वालिटी का चाहिए, तो holding strategy works well. Stock उतना पावरफुल नहीं है, then उसने एग्जिट लेना ही बहुत बड़ी बात है, ठीक है। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करना एंड हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you so much, bye bye, और मेरे से बने रह, जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.